Hello students, welcome to my channel Kriti's coding. C language की इस सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो लेक्चर में हम आपको pointer to pointer टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और एक ऐसा एग्जाम्पल बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप pointer पूरा क्लियर हो जाएगा कि pointer किस प्रकार से पॉइंट करता है और किस प्रकार से वो बेस एड्रेस एड्रेस को यूज़ करता है। तो चलिए उस टॉपिक की ओर आगे बढ़ते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक रहा pointer to pointer. देखिए, कोई भी कोई भी pointer को अगर हम पॉइंट करेंगे फिर से तो वो उसका एड्रेस हमें दे देगा। मतलब कि जिस, जैसे कि घुमा के बोलने वाला बात कि उस डब्बे में क्या रखा है, डब्बे में जो रखा है, मतलब कि एक डब्बे में पेन रखा हुआ है, तो लिखेंगे डब्बे में क्या रखा हुआ है, पेन। पेन किसमें रखा हुआ है, डब्बे में। तो दोनों का ही यूज़ हो जा रहा है। तो ये हमारा कहलाता है एक दूसरे से डिनोट करना। जैसे addition of pointer variable store the same other variable is called pointer variable. Pointer within the another pointer is called pointer to pointer. ठीक है, सिंटेक्स देखिए क्या है कि एक pointer का सिग्नेचर साइन क्या होता है, स्टार एंड कोई भी वेरिएबल हम मान लिए है वो, बट यहाँ पर टू स्टार है और कोई भी वेरिएबल मान लिया वो, मतलब एक pointer है, देन उसको फिर से हम डिनोट कर देते हैं तो वो क्या आ जाता है, एड्रेस दे देता है। जिस प्रकार हम अगर किसी भी pointer में अगर किसी को स्टोर किए हैं तो वो जिस एड्रेस को स्टोर करता है उस वैल्यू को प्रिंट करवाता है, वैल्यू को डिनोट करता है। बट अगर फिर से हम उसमें pointer लगा देते हैं तो वो एड्रेस को डिनोट करने लगता है। ये कहलाता है pointer to pointer. इसको हम अच्छे से एग्जाम्पल के थ्रू भी देखेंगे। जैसे int x is equal to twenty two लिए हैं तो इंट अगर p में हम असाइन इक्वल टू कर देते हैं इसका एड्रेस, अगर हम इसका एड्रेस इसमें स्टोर कर देते हैं और फिर से अगर p1 में डबल pointer लगा देते हैं तो ये p का एड्रेस डिनोट करने लगता है। जिस प्रकार यहाँ पर x हम डिनोट किए हैं 22 और x का बेस एड्रेस है 1000, बट ये 1000 भी एक डब्बा में है, 1000 जिस डब्बा में है उसको रखे हैं हम p, p name। ठीक है, अब p name का भी एक एड्रेस है कुछ 2000। अब 2000 को हम किस डब्बा में रखे, p1, यानी p1 के अंदर है p, p के अंदर है x, x का वैल्यू है 22। जब x का वैल्यू 22 होता है तो x का एड्रेस हो जाता है 1000, बट p के लिए 1000 उसका एक वैल्यू हो गया और p का बेस एड्रेस हो गया 2000 और p1 के लिए वैल्यू हो गया क्या 2000, बट p का एड्रेस, p1 का एड्रेस कुछ और होगा। तो इसीलिए ये अंडर में जो हो जाता है उसका वो वैल्यू हो जाता है और बाहर में रहता है वो एड्रेस हो जाता है। चलिए इसको एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं।
तो हमारा सेंटेंस स्टार्ट हुआ है यहाँ से, हैच इंक्लूड से स्टार्ट किया है इंट मेन से। उसके बाद हम pointer के लिए वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं। मान लीजिए इंट टाइप का हम वेरिएबल डिक्लेयर कर लिए आई, आई में असाइन करा दिए वैल्यू थ्री। ध्यान से आप देखिएगा इस एग्जाम्पल को, सारे pointer का जितने भी क्वेश्चन है सारे क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद एक एक्स्ट्रा वेरिएबल ले लिए जे pointer, जो एक pointer नोटेशन है, एक्स्ट्रा वेरिएबल pointer नोटेशन को लेकर के हम जे एक वेरिएबल ले लिए है जो कि pointer को डिनोट कर रहा है। ओके, फिर उसके बाद एक हम pointer to pointer चूंकि पढ़ रहे हैं तो हम एक डबल भी वेरिएबल ले लिए के, जो कि pointer to pointer को डिनोट कर रहा है। उसके बाद हम जे में असाइन करवा लेते हैं क्या, जे में असाइन करवा लेते हैं आई का एड्रेस, एड्रेस ऑफ आई को हम जे में असाइन करवा लिए और के में असाइन करा लिए एड्रेस ऑफ जे को। ध्यान से आप देखिए इस एग्जाम्पल को, के में क्या असाइन करवा लिए एड्रेस ऑफ जे को, जो कि हम पहले आपको एग्जाम्पल के थ्रू उस नोट्स में पढ़ के दिखा चुके हैं। माने एक एड्रेस के एक अंदर है, जैसे P1 के अंदर P था 2000, बट P, P के लिए वो हमारा रहा क्या एड्रेस, बट P1 के लिए वो रहा वैल्यू। ध्यान से देखिएगा, P के रहा वो एड्रेस और P1 के रहा वो वैल्यू। देखिए जैसे इसकी बात हम कर रहे हैं, P1 के लिए तो 2000 वैल्यू है, बट P के लिए 2000 क्या है, एड्रेस है। उसी प्रकार हमने I variable माना है, I variable में हमने थ्री वैल्यू मान लिया है, यहाँ पर, यहाँ पर हमने I variable माना है और I variable में हमने थ्री, थ्री वैल्यू मान लिया है और फर्स्ट pointer में हमने I का एड्रेस को रखा है। बट I का एड्रेस को रखने का मतलब क्या है कि ये J जो है, J denote कर रहा है थ्री का वैल्यू को, क्योंकि इसमें I का एड्रेस स्टोर किया गया है। चूँकि ये pointer है इसीलिए ये थ्री का वैल्यू का एड्रेस माने पॉइंटेड कर रहा है, नहीं तो ये भी एड्रेस को स्टोर करता। ओके, और थ्री के में क्या किया है, हम जे का स्टोर कर दिया। अब हम प्रिंट करवाने का प्रोसेस शुरू करते हैं। मान लीजिए हम प्रिंट करवाते हैं, प्रिंट एफ की सहायता से हम क्या क्या प्रिंट करवाएंगे, प्रिंट एफ की सहायता से मान लीजिए एम परसेंट आई को हम प्रिंट करवा देते हैं। ठीक है, प्रिंट एफ हम एड्रेस, एम परसेंट आई क्या है, वो एक एड्रेस है, एड्रेस को हम प्रिंट करवा देते हैं, किसका एड्रेस को, एड्रेस ऑफ आई को हम प्रिंट करवा देते हैं। तो आपको इस, इस एग्जांपल से सारे कुछ क्लियर होने वाले हैं। एड्रेस ऑफ आई, एड्रेस को प्रिंट कराने के लिए हमने एम्परसेंट, हमने क्या यूज़ किया, परसेंटेज you का यूज़ किया है। ठीक है, और क्या प्रिंट करवाना है, स्लैश एन का यूज करेंगे लाइन को चेंज करने के लिए। Then हमने एड्रेस ऑफ आई को डायरेक्ट प्रिंट करवा देते हैं। ठीक है, उसके बाद हमारा जो एड्रेस ऑफ आई है वो कहाँ पर स्टोर है, जे में स्टोर है, यानी जो आई का वैल्यू आएगा वही हमारा, अगर हम प्रिंट करवा देते हैं प्रिंट एफ की मदद से हम प्रिंट करवा देते हैं क्या, हमारा जो आई का एड्रेस है हम वो जे की सहायता से भी प्रिंट करवा सकते हैं, क्योंकि जे में हमने क्या किया, आई का एड्रेस रखा है। तो हम अगर जे को भी प्रिंट करवाते हैं तो भी हमारा क्या प्रिंट होगा, जो आई का एड्रेस है वही प्रिंट होगा, क्योंकि हमने उसमें स्टोर किया है। Address of I equal to percentage U, ठीक है, कॉमा जे को प्रिंट करवाते हैं तो जो आई का वैल्यू वही प्रिंट होगा। आप इसको ध्यान से देखिएगा। ओके, अगर हम प्रिंट करवा देते हैं स्टार के, स्टार के को अगर प्रिंट करवाते हैं, स्टार के का मतलब क्या है कि के में स्टार के मतलब क्या है कि के में क्या है, जे का एड्रेस को हम स्टोर किए, ठीक है, जे का एड्रेस को स्टोर किए हैं के में, बट स्टार अगर हम लगा देते हैं यानी जे का जो वैल्यू है वो हमारा प्रिंट हो जाएगा के में, ठीक है। प्रिंट एफ की मदद से अगर हम स्टार के को प्रिंट करवा देते हैं, अब ध्यान से देखिए, ठीक है, तो वो भी क्या है, एक एड्रेस है। क्यों, क्यों वो एक एड्रेस है? क्योंकि, क्योंकि वो प्रिंट करवा रहा है आई का एड्रेस। क्यों? क्योंकि आई में ही, आई का ही हम वैल्यू स्टोर करके रखे हैं जे में, और जे अगर उसको pointer करवा देते हैं के को, माने स्टार अगर हम जैसे आप प्रिंट होगा वैसे ही आप समझ जाएंगे, ठीक है। तो हम प्रिंट करवाते हैं क्या क्या, तो यहाँ पर हमने सारे प्रिंट एफ लिखे हैं। इसमें फर्स्ट में हमने प्रिंट कराया है एड्रेस ऑफ आई को, सेकंड में हमने जे को प्रिंट करवाया है एड्रेस ऑफ जे को, थर्ड में हमने एड्रेस ऑफ के को प्रिंट करवाया है स्टार के का यूज़ करके, pointer का यूज़ करके। ओके, then उसके बाद हमने एड्रेस ऑफ जे को प्रिंट करवाया, मतलब एक ही चीज़ को प्रिंट करा के हम बहुत सारे डिफरेंट वे का यूज़ कर सकते हैं, ये pointer हमें सिखाता है। ओके, तो चलिए प्रोग्राम को कंपाइल किए, then उसके बाद रन किए, और इस एग्जाम्पल की मदद से हम अच्छे से समझते हैं। देखिए पहले हमने क्या प्रिंट करवाया है, एड्रेस ऑफ आई, तो आई का एड्रेस कुछ भी है, तो हमारा six five five six seven four eight print हो चुका है, ये आई का एड्रेस है, ठीक है। अब फिर से हमने आई का एड्रेस को किस प्रकार से प्रिंट करवा सकते हैं, जे का वैल्यू को प्रिंट करवा करके हम आई का एड्रेस को प्रिंट करवा सकते हैं, क्योंकि हमने जे में स्टोर किया है, जे में असाइन किया है आई का एड्रेस को, ये सेकंड लाइन में, तो इसीलिए हमने आई का एड्रेस को जे का वैल्यू को प्रिंट करा करके हमने आई का एड्रेस को प्रिंट करवा दिया है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया है, हमने जे का एड्रेस को प्रिंट, जे का एड्रेस को स्टोर किया है के में, और के में अगर स्टार लगवा देते हैं, यानी के में अगर pointer का साइन दे देते हैं, तो वो जिसका एड्रेस को स्टोर कर रहा है उसका वैल्यू को, उसमें जो वैल्यू है उसको प्रिंट करेगा। यानी उसमें कौन सा वैल्यू है, आई का एड्रेस का वैल्यू है, आई का एड्रेस का जो वैल्यू है वो जे में स्टोर है, और जे को अगर हम pointer के की सहायता से प्रिंट करवाते हैं, यानी कि जे में, यानी जे में जिसका वैल्यू स्टोर है वो हमारा प्रिंट हो जाएगा, क्योंकि हमने जे का एड्रेस को के में स्टोर करके रखा है। जे का एड्रेस को के में स्टोर करके रखा है यहाँ पर थर्ड लाइन, यानी जिसका एड्रेस को स्टोर किया है उसमें जो वैल्यू है वो हमारा स्टार के का यूज से प्रिंट हो जाएगा। यानी जे में किसका वैल्यू है, आई का एड्रेस का वैल्यू है, यानी आई का एड्रेस है ये वाला सेम, यानी हम इसकी सहायता से स्टार के का भी यूज़ करके हम आई का एड्रेस को प्रिंट करवा सकते हैं। ठीक है, pointer इजीली डिनोट करता है कि जिसका एड्रेस वो स्टोर कर रहा है उसका वैल्यू को प्रिंट करवा देता है। ये एक लाइन अच्छे से गांठ बांध दीजिए। फिर उसके बाद हमने एड्रेस ऑफ जे का प्रिंट करवाया है, तो एड्रेस ऑफ जे को इजीली प्रिंट करवा दिया है, तो एड्रेस ऑफ जे ये है। फिर उसके बाद के में हमने क्या किया है, एड्रेस ऑफ जे को स्टोर किया है, तो वो भी हमारा के में जे की माने एम परसेंट जे की सहायता से और ओनली के की सहायता से हमने एड्रेस ऑफ जे को प्रिंट करवा दिया। उसके बाद लास्ट हमारा लाइन है क्या है, एड्रेस ऑफ, यहाँ पर लाइन है हमारा सिक्स लाइन क्या है, एड्रेस ऑफ के को प्रिंट करना। तो एम परसेंट के का यूज़ किया है, एड्रेस ऑफ के हमारा यहाँ पर प्रिंट हो चुका है ये वाला लाइन। ठीक है, फिर उसके बाद देखिए अब वैल्यू प्रिंट करवाना तो आप बोलेंगे कि जब वैल्यू प्रिंट करवा रहा है तो हम यहाँ पर ही परसेंटेज you का क्यों यूज़ कर रहे हैं, बोलेंगे जे का वैल्यू हम प्रिंट करवा रहे हैं तो हम परसेंटेज you का यूज़ क्यों कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जे में हमारा आई का एड्रेस स्टोर है। तो एक्चुअली देखा जाए तो हम आई का एड्रेस हम प्रिंट करवा रहे हैं, ना कि जे का वैल्यू। और जो आई का एड्रेस वही तो जे में स्टोर है, इसीलिए हमें एड्रेस को प्रिंट करवाने के लिए यहाँ पर परसेंटेज you का यूज़ करना पड़ा। तो आई का एड्रेस क्या था, यहाँ पर three five six three five six seven four eight, वही जे का वैल्यू है। तो देखिए जे में वो वैल्यू में प्रिंट हो जाएगा, value of J is equal to इतना। अब जो जे का एड्रेस है वही मेरा के में स्टोर है। ध्यान से देखिए जे का जो एड्रेस है, क्योंकि ये डबल pointer को के डिनोट कर रहा है और यहाँ पर जे का एड्रेस उसको स्टोर किया है, तो जे का जो एड्रेस है वही मेरा के में स्टोर है। जे का एड्रेस क्या देखे थे हम, six three five six seven four four, यही हमारा के का वैल्यू हो गया। तो इस प्रकार से आप pointer to pointer समझ रहे हैं कि एक pointer किस प्रकार से दूसरा pointer को डिनोट कर रहा है। ओके, उसके बाद हमारा वैल्यू ऑफ आई, आई का वैल्यू हम सिंपली आई में जो स्टोर किया उससे प्रिंट करवा दिया, आई का वैल्यू थ्री प्रिंट हो गया है। ठीक है, फिर उसके बाद हमारा एड्रेस ऑफ आई का स्टोर किए हैं, एड्रेस ऑफ आई मतलब जो आई में एड्रेस है, जो डब्बा है, बॉक्स है, ठीक है, और pointer लगा दिया, यानी आई का वैल्यू प्रिंट हो चुका है, सिंपली थ्री प्रिंट हो गया। फिर उसके बाद आई का और एक वैल्यू को किस प्रकार से प्रिंट कर सकते हैं, हमने परसेंटेज डी का यूज किया है, स्टार जे, स्टार जे मतलब जे में हमने देखिए यहाँ सेकंड लाइन में आई का वैल्यू को आई का एड्रेस को स्टोर करके रखा है यहाँ पर, तो जिसका एड्रेस स्टोर है उसमें जो वैल्यू है अगर pointer का यूज़ करें तो प्रिंट हो जाता है। तो सेम जे pointer जे का यूज़ किए है तो हमारा आई का वैल्यू प्रिंट हो चुका है, क्योंकि आई का एड्रेस को जे ने स्टोर करके रखा था। उसके बाद मेरा जे का एड्रेस को हमने के में स्टोर किया है, तो एक pointer लगाने से जे का जे का वैल्यू प्रिंट हो गया, यानी कि आई का एड्रेस प्रिंट हो गया, ठीक है। फिर और एक pointer लगा दिए तो जे में जिसका एड्रेस रखा था यानी आई का एड्रेस, उसका वैल्यू प्रिंट हो गया, यानी डबल pointer का यूज़ किए यहाँ पर हमने point to point star star K का यूज़ किए और आई का वैल्यू को प्रिंट करवा दिए। तो ये एक सिंपल से एग्जांपल की सहायता से एक एड्रेस दूसरा एड्रेस को किस प्रकार से डिनोट कर रहा है, किस प्रकार से हम एक वैल्यू को प्रिंट कराने के लिए हम चार चार तरीके का यूज़ कर सकते हैं, ये हमारे pointer बताता है। तो इस एग्जाम्पल से मदद से आपको पूरा pointer क्लियर हो चुका होगा। तो आज का वीडियो लेक्चर मेरा यहाँ पर समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम हमें आपको पॉइंटर टू फंक्शन के बारे में बताएंगे कि फंक्शन में किस प्रकार से pointer यूज़ किया जाता है, क्योंकि फंक्शन टॉपिक हमने पहले डिस्कस कर चुका है। ओके, आपको फंक्शन टॉपिक कुछ भी देखना है तो आप पहले वाले वीडियो लेक्चर जरूर देख लें। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट जरूर कीजिए। Thank you students, and pointer में कोई भी प्रॉब्लम हो आप ज़रूर कमेंट कीजिए। Thank you students.